Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक मैं इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों को बताने आया हूँ। यहाँ पे एक बहुत बड़ा क्वेश्चन सामने आया है कि केवल और केवल वकीलों के विचारों के आधार पर यहाँ पर जो भी जजेस का एलिवेशन किया जाता है honourable supreme court of India के द्वारा, यहाँ पर केवल वकीलों के जो भी विचार होते हैं, कोई भी ऑब्जेक्शंस होते हैं, कोई भी व्यूज होते हैं, इनके आधार पे जजशिप के ऊपर जो भी एलिवेशन के लिए जज को अपॉइंट करा गया है वो नहीं कर सकते हैं, उनको आधार नहीं बनाया जा सकता है। ये स्टेटमेंट क्लियर तौर पे ऑनरेबल जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़ साहब जी, इनके द्वारा बोला गया है। ये मुद्दा यहाँ पे सामने क्यों आया था? यहाँ पे एक हमारे ऑनरेबल जस्टिस विक्टोरिया गौरी जी को यहाँ पे एलिवेशन के तौर पे रिकमेंडेशन दिया गया था कि भाई ये जो है हाई कोर्ट की जज बनेंगी, इतनी सी बात है। लेकिन बहुत सारे वकील और बहुत सारे लोग यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ व्यू पे ऑब्जेक्शन रेज करने लग गए थे कि भाई नहीं नहीं नहीं, इन जज इन जज साहिबा को एलिवेट नहीं करना चाहिए, इनको हाई कोर्ट का जज नहीं बनाना चाहिए। क्यों जी? यहाँ पे वकीलों के ग्रुप ने यहाँ पे एक अपना व्यू पॉइंट दिया था, अपने विचार प्रस्तुत करे थे कि भाई इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि इन्होंने जो है ना, इन जज साहिबा ने, जैसे कि विक्टोरिया गौरी जी ने यहाँ पे बहुत पहले यहाँ पे बहुत सारी यहाँ पे हेट स्पीचेस दी थी, रिलीजियस माइनॉरिटीज के ऊपर बहुत सारी हेट स्पीचेस दी थी, इसीलिए ये जो है जज साहिबा बनने लायक हाई कोर्ट की नहीं है। ये अपना एक इन्होंने अपना विचारधारा, वकीलों ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताया था और इनफैक्ट बहुत सारी Complaints भी यहाँ पे रेज करी थी कि नहीं नहीं नहीं, इनका जो है यहाँ पे एलिवेशन नहीं होना चाहिए। अब इतनी बातों हो जाने के बाद में यहाँ पे ऑनरेबल सीजीआई साहब ने अपना क्लियर व्यू पॉइंट बताया और अभी आप लोगों को पता भी होगा कि इनको, हमारे सीजीआई साहब को एक बहुत बड़ी बात थी, एक बहुत बढ़िया बात थी, खुशखबरी वाली बात थी। इनको हार्वर्ड लॉ स्कूल के अंदर एक अपना कॉन्फ्रेंस के तौर पे इनको इनवाइट भी करा था। वहां पे भी उनसे ये पॉइंट रेज करा गया था कि भाई एक बात बताइए, आप इंडिया के सीजीआई हैं एंड यहाँ पे elevation of Judges की जो एक नाम रिकमेंडेशन जाता है वो आपके ही थ्रू, कम्युनिटी के कॉलेजियम के थ्रू ही जाता है, ऐसा क्यों होता है? यहाँ पे सीजीआई साहब ने क्लियर तौर पे बोला था कि भाई हम ऐसे ही जो है किसी भी व्यक्ति को एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट का जज, एलिवेट करके हाई कोर्ट का जज नहीं बना देते हैं। बार में से हमारे पास में बहुत बड़ी एक स्क्रूटिनिटी टीम है, एक स्क्रूटिनिटी का प्रोसेस होता है। पहले यहाँ पे जो है हाई कोर्ट का पैनल बनता है, कोलेजियम बनता है, वहां से नाम रिकमेंड होके स्टेट गवर्नमेंट के पास जाता है, स्टेट गवर्नमेंट अपना पूरा बैकग्राउंड चेक करते हैं, फिर स्टेट गवर्नमेंट के पास वो जाता है, यूनियन गवर्नमेंट के पास पैनल में जाता है, फिर वहां से जो है नाम रिकमेंड करने के बाद केवल ऐसे अप्रूव नहीं हो जाता, बहुत अच्छे तरीके से स्क्रूटिनिटी करी जाती है, उस बार के मेंबर का बैकग्राउंड चेक करा जाता है, जजमेंट्स चेक करे जाते हैं, कौन कौन से केसेस में प्रोसिक्यूट उन्होंने किया है, डिफेंस किया है, इनफैक्ट एज अ जज के रूप में उन्होंने अपनी सर्विसेज दी हैं, एज अ जुडिशियल ऑफिसर में अपनी उन्होंने सर्विस दी है। फिर उसके बाद जब यूनियन गवर्नमेंट है तो सेंटर जो है एक नाम रिकमेंड करता है सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम को, फिर सुप्रीम कोर्ट अपनी स्क्रूटिनिटी करता है, अपने बैकग्राउंड को चेक, अपने पर्टिकुलर कैंडिडेट के बैकग्राउंड को चेक करता है कि इसका एलिवेशन करा जाना चाहिए या नहीं करा जाना चाहिए। उसके बाद यहां पे नाम अनाउंस होता है कि एक्स नाम के जुडिशियल ऑफिसर को या एडवोकेट को या मैजिस्ट्रेट साहब को एलिवेट करा जाता है हाई कोर्ट के जज के तौर पे, सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे। ऐसे काम होता है। केवल यूं ही हम जो है किसी का नाम एकदम एक बंदे का नाम पिक करा बार में से और उसको जज का हमने एलिवेशन के तौर पे ट्रीट डिक्लेयर कर दिया, ऐसा कभी नहीं होता है। और ऑफिशियल सारे के सारे प्रोसेस होता है, ऑफिशियल स्क्रूटिनिटी होती है, ऑफिशियल बैकग्राउंड चेक होता है और स्टेजेस वाइज पहले हाई कोर्ट का कॉलेजियम बनता है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट का कॉलेजियम अपना पैनल बनता है, फिर यूनियन गवर्नमेंट के पास नाम जाता है, यूनियन गवर्नमेंट से पैनल में जो सेंटर अपना नाम पास करता है, फिर सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम के पास नाम जाता है, देन यहाँ पे जो है अपना नाम अनाउंस होता है। अब यहाँ पे जो है जस्टिस विक्टोरिया गौरी जी का जब नाम रिकमेंड हुआ, यही प्रोसेस का, यही बैकग्राउंड चेक का, यही स्क्रूटिनिटी का नाम चेक करते हुए यहाँ पे नाम रिकमेंड करा गया था। तो यहाँ पे सीजेआई साहब ने क्लियर बोला है कि can't can not object to judgeship merely for the views held as an advocate, as a lawyer, कि केवल वकील जो है, सारे के सारे वकील जो हैं, कोई भी अपने uh, बस अपना एक कंप्लेंट दायर कर रहे हैं कि भाई इन्होंने तो हेट स्पीचेस दी थी माइनॉरिटी रिलीजियस कम्युनिटीज के ऊपर, तो इनको एलिवेट नहीं करा जाना चाहिए, ये कोई अपना आधार नहीं होता है सिर्फ और सिर्फ जजशिप के एलिवेशन के लिए। यहाँ पे सीजेआई साहब ने एक एग्जांपल भी दिया था कि भाई देखो एक डॉक्टर होता है, वो डॉक्टर किसी का भी कोई भी पेशेंट आएगा तो डॉक्टर ये थोड़ी ना देखेगा भाई ये तुम्हारे चोट जो है लगी है, तुमने कोई अपराध किया था तब तुम्हारी ये चोट लगी है, अगर तुमने अपराध किया था तो भाई हम तुम्हारा ऑपरेशन नहीं करेंगे। ऐसे ही एक वकील होता है, एक एडवोकेट होता है, जब उसके पास कोई क्लाइंट आता है तो क्लाइंट वो अपने क्लाइंट के बारे में अपनी बातें अपना क्लाइंट वकील को बताता है कि जी वकील साहब मैंने ये ये कर दिया, मैंने ऐसे ऐसे कर दिया, ये मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ है। तो वकील साहब की भी तो यहाँ पे ड्यूटी होती है ना कि अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट करने के लिए एज एन एडवोकेट के तौर पे, प्रोसिक्यूट करने के लिए, डिफेंस करने के लिए कोर्ट के अंदर, ठीक है। तो ये भी तो एक वकील की ड्यूटी है। ऐसे ही जजेस की भी यहाँ पे ड्यूटी है कि, और कॉलेजियम की भी यहाँ पे ड्यूटी है कि पूरे का पूरा स्क्रूटिनी चेक करेंगे। केवल एक आधार पे इन्होंने एक हेट स्पीच दी है, ये आधार नहीं बन सकता भाई हम उसका एलिवेट ना करें, ये केवल पर्टिकुलर आधार नहीं होता है। हमारी भी जैसे डॉक्टर की ड्यूटी है, जैसे लॉयर की ड्यूटी है, ऐसे हमारी एज अ कॉलेजियम की भी ड्यूटी है जजेस को एलिवेट करने के लिए। और बहुत सारे यहाँ पे नाम जब रिकमेंड होते हैं तो बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि भाई हम जजशिप ज्वाइन करना नहीं चाहते। एक ये भी प्रॉब्लम आती है कि गुड, बहुत अच्छे अच्छे कैंडिडेट्स जो हैं जिनका नाम रिकमेंडेशन में एलिवेशन में जाना चाहिए लेकिन जा नहीं पाता है। बट ये उनका अपना आधार होता है, अपना व्यू पॉइंट होता है, क्योंकि यहाँ पे सीजेआई साहब ने एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू ये भी बोला था कि भाई एक जज को जब एलिवेट करा जाता है तो उनका जजमेंट्स भी चेक करे जाते हैं और उनका ना पर्सनल लाइफ भी एक होती है कि जब उनका नाम एलिवेट होगा, जब वो जज बनेंगे, हाई कोर्ट के जज बनेंगे, सुप्रीम कोर्ट के बनेंगे, एक्स वाई जेड, तो इसके पीछे आ, ये आधार नहीं होता कि केवल एक साल के लिए, दो साल के लिए बने, नहीं, यहाँ पे पंद्रह से बीस साल तक उनको एज आ जज के तौर पे अपनी ड्यूटीज को डिस्चार्ज करना पड़ता है। एक ये जिम्मेदारी वाला काम होता है। इसीलिए हमने इतने सारे आ, अपने बैरियर्स बना रखे हैं कि पहले एक बैरियर क्रॉस होगा, फिर दूसरा होगा, फिर तीसरा होगा, फिर चौथा होगा। तो यहाँ पे केवल यहाँ पे हेट स्पीचेस का एक आधार बनाना, विचार प्रस्तुत करना कम्युनिटी के द्वारा या वकीलों के द्वारा या ग्रुप ऑफ पीपल के द्वारा, ये यहाँ पे हम आधार बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं करते हैं। तो यहाँ पे क्लियर तौर पे डी वाई चंद्रचूड़ साहब ने on justice Victoria Gowri elevation के तौर पे यहाँ पे एक स्टेटमेंट क्लियर तौर पे बोली है, can't object to judgeship merely for the views and objections held as as a lawyer, as an advocate. अब आप लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? आप लोग भी एक वकील हो, आप लोग भी कोर्ट में प्रैक्टिस करते होंगे, या आप लोग भी एक लॉ स्टूडेंट हो, कानून की अच्छी खासी जानकारी रखते हो, आने वाले टाइम में आप भी जजशिप के लिए जाओगे, जुडिशरी का एग्जाम्स के लिए जाओगे या एडवोकेसी के लिए जाओगे, तो आप लोग भी ये चीजों को फेस करोगे। तो आप लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा कि आपके मुताबिक यहाँ पे एलिवेशन के दौरान जजेस के द्वारा अगर कोई स्टेटमेंट पास करी गई है हेट स्पीच के रिगार्डिंग, तो क्या ये रेलेवेंट होनी चाहिए to to consider the that particular statement while elevating any candidate, any judicial officer, any advocate to become a high court जज और अ सुप्रीम कोर्ट जज। आप लोग मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करना आप लोगों की जिम्मेदारी है कि जितने ज्यादा लोगों तक ये जाएगी, जितने ज्यादा वकील लोगों के पास जाएगी, लॉ स्टूडेंट्स के पास जाएगी, एक्सपीरियंस एडवोकेट्स के पास जाएगी आ, ये वीडियो, और सभी लोगों के अपने व्यू पॉइंट आएंगे कमेंट सेक्शन के अंदर और हमारा थोड़ा सा और डेवलपमेंट थिंकिंग प्रोसेस में बढ़ेगा। आप लोग क्या मानते हो प्लीज कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।